मैं पुलिस विभाग में इसलिए जाना चाहती हूँ क्योंकि पुलिस विभाग में कानून और नीतियाँ बनाई जाती हैं। अपराधों में भय होगा उनको कम करूँगी।
प्रधानमंत्री बनने के लिए निम्न जो एज होता है, आयु होती है, वो क्या होता है?
Sir sorry.
Sorry sir, मुझे नहीं आता है। सॉरी सर, क्या आप कोई दूसरा सवाल पूछ सकते हैं? सॉरी सर, इसकी जानकारी मुझे नहीं है। सॉरी सर, आप दूसरे सब्जेक्ट से सवाल करिए। जी हाँ, ये सॉरी शब्द वो शब्द है जो हर गलती को छुपा देता है, लेकिन rajasthan में ये सॉरी शब्द इस समय बहुत ज्यादा चर्चाओं में है। आखिर ये चर्चाओं में क्यों है? आखिर क्यों एक Mock Interview को इतना वायरल किया जा रहा है? जी हाँ, ये Mock Interview उस छात्रा का है जिसने सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में क्वालिफाई किया है। इस समय rajasthan ही नहीं पूरे देश में सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा सबसे ज्यादा विवादों में है। पेपर लीक के चलते सब इंस्पेक्टर के करीब पच्चीस से ज्यादा एस आई को पुलिस ने हिरासत में लिया है, जिसके बाद अब इस मामले की परतें खुलती जा रही है। ये वीडियो एक हम आपको दिखाने जा रहे हैं। हालांकि ये वीडियो करीब एक साल पहले का है, लेकिन आज ये वीडियो इतना पॉपुलर क्यों हो रहा है? क्या वजह है कि एक सब इंस्पेक्टर की अभ्यर्थी के वीडियो को सोशल मीडिया पर जमकर वायरल किया जा रहा है? तो आपको बता दें कि ये वो छात्रा है जिसने सब इंस्पेक्टर प्रतियोगी परीक्षा पास की है और वो Mock Interview तक पहुंची है। Mock Interview में जब ये छात्रा वीक्षकों के सामने जाती है और सवालों का जवाब देने लगती है तो इन पूरे Mock Interview में सिर्फ ये नजर आता है कि वीक्षकों द्वारा सिर्फ सवाल पूछे जा रहे हैं, छात्रा के द्वारा किसी भी सवाल का सही जवाब नहीं दिया जा रहा है। राजनीति विज्ञान, भूगोल और हिंदी की ये छात्रा जब इंटरव्यू लेने वाले तीन पैनल के शिक्षकों के सामने बैठी तो उसका जो जवाब था वो बहुत ही हंसाने वाला था। किसी भी सवाल का वो ढंग से जवाब नहीं दे पा रही थी। आइए पहले आपको इस छात्रा के उस इंटरव्यू के कुछ अंश दिखाते हैं जो इस पूरी भर्ती पर सवालिया निशान खड़े करते हैं।
मुझे बताइए कि हिंदी भाषा की वर्तमान में संवैधानिक स्थिति क्या है?
सर हिंदी तो मेरे को जियोग्राफी और पॉलिटिक्स क्वेश्चन करो। सॉरी सर हिंदी के लिए।
चलिए बता दीजिए कि अभी जैसे आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है दो हज़ार बीस में,
जी सर।
और उसके बाद में जो है लगातार पढ़ने के फील्ड में हम लोग हैं, कौन कौन से कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं आप?
जी सर।
सर मैंने तैयारी तो सबकी की थी, साथ में रीट, पटवार, ग्राम सेवक, आर एस प्री सबका ही किया था।
तो आपको नहीं लगा कि भाई जो फिर अपने पटवारी की तैयारी की है, ग्राम सेवक की तैयारी की है, वो अपने समय और अपनी क्षमता को हमने दुरुपयोग किया है, उसको खर्च किया है?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, बट मैं पुलिस विभाग में इसलिए जाना चाहती हूँ क्योंकि पुलिस विभाग में कानून और नीतियाँ बनाई जाती है।
पुलिस विभाग में कानून बनता है, नीतियाँ बनती है, तो फिर विधानसभा में और संसद में क्या होता है?
जी सर। Sorry sir.
चलिए खैर कोई बात नहीं।
अच्छा, आपका हॉबीज़ क्या है?
वो भी सर रस्साकसी है मेरा तो।
क्या होता है इसमें?
रस्साकसी खेल है ये।
हाँ, तो क्या मतलब इसमें कितने टीम्स होते हैं, टीम में कितने मेंबर्स होते हैं?
सर टीम तो वो जितनी आती उतनी होती है, बट एक टीम में दस प्लेयर होते हैं और उसमें दो एक्स्ट्रा होते हैं और आठ खेलते हैं।
तो आपने इस टीम में क्या किया है, मतलब कि जो एक प्रतिभागी के रूप में लिया है या लीडर के रूप में काम किया है, इसमें कैसे आपने इसमें पार्टिसिपेट किया है?
सर मैं इसमें लीडर भी रही हूँ और प्रतिभागी खिलाड़ी भी रही हुई हूँ।
तो किस लेवल पर इस इस गेम को आपने खेला है? स्कूल लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट लेवल,
सर मैं स्टेट लेवल पर खेली हूँ और नेशनल लेवल पर भी खेली हुई हूँ अभी तो।
स्टेट लेवल पे भी खेला और नेशनल लेवल पे भी।
नेशनल भी, हाँ।
तो स्पोर्ट्स में आपका काफ़ी रुचि रहा है।
जी सर।
तो इसको, इस गेम को कहाँ तक मान्यता दी गई है अभी तक?
Sir sorry.
अच्छा, आप मुझे ये बताइए, आप ग्रेजुएशन में कौन से सब्जेक्ट्स थे आपके?
सर भूगोल, राजनीति विज्ञान और हिंदी साहित्य।
भूगोल, राजनीति विज्ञान और हिंदी साहित्य।
हिंदी साहित्य।
प्रधानमंत्री बनने के लिए निम्न जो एज होता है, आयु होती है, वो क्या होता है?
Sorry sir.
ये बताइए कि जो पुलिस है वो कौन से विभाग के अधीन आती है और अब वर्तमान में उसका कौन है मिनिस्टर,
पुलिस राज्य सरकार के नहीं है।
कौन सा department?
Police department.
Department police नहीं है, वो डिपार्टमेंट होम डिपार्टमेंट के उसके मंत्री कौन है अभी?
मंत्री सर सॉरी।
पुलिस का मुखिया कौन होता है?
पुलिस का मुख्य
मुखिया सबसे हेड कौन है? उस पोस्ट का नाम जानना चाह रहे हैं। Zero number F I R के बारे में बताइए थोड़ा।
sir zero number F I R तो ये एक ऐसी एफ I R है जिसमें किसी अपराधी ने पहली बार जिस पुलिस थाने में अपराध, जिसको किसी ने पहली बार अपराध हो गया है तो वो दोबारा उसी थाने में जाके अपनी रिपोर्ट नहीं दर्ज, दूसरे थाने में जाके वो रिपोर्ट दर्ज करवाएगा।
अच्छा, भारत का संविधान पढ़ा है आपने? पॉलिटिकल साइंस आपका सब्जेक्ट भी रहा है,
जी सर पढ़ा।
उसकी प्रस्तावना की पहली लाइन बता सकते हैं?
हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश।
ये जो गिरफ्तार व्यक्ति होता है उसके क्या अधिकार होते हैं, कभी पढ़ा आपने इसके बारे में?
गिरफ्तार व्यक्ति को
जिसको भी गिरफ्तार करती है पुलिस, उसका भी कोई अधिकार होता होगा, क्या होता है?
जी सर। सर गिरफ्तार व्यक्ति के अधिकार तो उसको गिरफ्तारी के क्या कारण है उसको जानने का अधिकार होता है और उसको चौबीस घंटे के भीतर ही मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश होने का अधिकार होता है।
हम्म और I P C और सी आर पी सी क्या होती है, सी पी सी क्या होती है?
I P sir ये भारतीय दंड संहिता है जो अठारह सौ साठ में लागू हुआ था।
हम्म
और सी आर पी सी का तो सर।
पुलिस का जो अभी भारत का कानून है वो अंग्रेज़ों का ज़माने का है।
जी सर।
आपको लगता है इसमें बदलाव होना चाहिए या बहुत बढ़िया चल रहा है?
सर बदलाव को भारत का विकास होना चाहिए।
भारत का विकास तो हो रहा है, लेकिन लॉ की जो व्यवस्था है वो हमारी पुरानी है, तो इसमें बदलाव आप ज़रूरत समझते हैं या सब बढ़िया चल रहा है?
सर चल तो अच्छा ही रहा है, बट भारत में अब महंगाई बहुत बढ़ गई है।
अच्छा,
तो मुझे बताइए, भारत में महंगाई बढ़ गई है मैडम, इसका S I से क्या लेन देन है?
जी सर। ऐसा ही सर।
हाँ,
सर महंगाई बढ़ गई तो ये सब जगह ही बढ़ेगी, बात में बात के अंदर है।
कानून व्यवस्था से कोई कनेक्शन?
नहीं नहीं, तो इस कानून व्यवस्था से या S I के पद से क्या S I बनने के बाद आप महंगाई को कम करवा देंगे?
सर हम तो महंगाई को कम नहीं करवा सकते।
तो यही तो कह रहा हूँ कि भी इसका S I बन करके आप क्या क्या बदलाव करवा देंगे समाज में?
समाज में सर मैं महिला सशक्तिकरण पर प्रभाव डालूंगी।
चलिए ये बता दो, केंद्र सरकार की ऐसी कौन सी योजना है जो वर्तमान में महिला सशक्तिकरण के लिए चल रही है?
सुकन्या समृद्धि योजना भी है, उज्ज्वला योजना है और इंदिरा गांधी मिशन योजना भी है।
ये क्या होती है इंदिरा गांधी मिशन योजना?
ये सर इंदिरा गांधी मिशन योजना है महिलाओं के लिए लागू की गई है, जिसमें महिलाओं को रोजगार का अवसर मिलता है।
कितने दिन का रोजगार मिलता है?
रोजगार सर सौ दिन का।
ये जो है नरेगा वाली योजना है या उससे हटकर के कोई योजना है?
सर नरेगा वो तो अलग है।
अच्छा, नरेगा में कितने दिन का रोजगार है?
सर नरेगा में सौ दिन का रोजगार है।
सौ दिन का है। काम कैसे, कच्चे होते हैं पक्के होते हैं?
सर नरेगा में कच्चे काम होते हैं।
और ग्राम पंचायत जो कार्यालय है उस कार्यालय का प्रभारी या कार्यालय का अध्यक्ष कौन होता है?
जी सर। ग्राम पंचायत कार्यालय का अध्यक्ष सरपंच होता है
सरपंच होता है। कंफर्म हो आप?
सर। नहीं सर।
ठीक है सर।
आपने सुना और देखा कि एक छात्रा जब Mock Interview के लिए जाती है तो वो अपना सपना बताती है S I बनने का, लेकिन S I के जो Mock interview था उसमें जितने भी सवाल पूछे गए थे उन सवालों का ये छात्रा ढंग से जवाब नहीं दे पाई। यहाँ तक कि लिव इन रिलेशनशिप को लेकर पूछे गए सवाल का इस छात्रा ने ऐसा जवाब दिया कि वहां मौजूद हर शिक्षक की हंसी तो छूटी, साथ ही इंटरव्यू देखने वालों के हंसते हंसते पेट में दर्द भी हो गया। छात्रा ने जवाब दिया कि लिव इन रिलेशनशिप वो होता है जिसमें लड़का विवाहित होता है और वो किसी अन्य महिला से प्रेम करता है और उसको अपने घर में ले आता है, तो उसे लिव इन रिलेशनशिप कहते हैं। इसके साथ ही S I बनने के सपने को लेकर जब उससे सवाल पूछा गया तो उसका जवाब था कि वो महंगाई कम करेगी, जिस पर सवाल पूछने वालों ने कहा कि S I बनकर महंगाई आप कम कैसे करेंगी, तो इस छात्रा ने अपने बचाव करते हुए कहा कि वो महिला सशक्तिकरण को आगे बढ़ाएंगी। कुछ ऐसे ही सवालों के अटपटे जवाब देकर इस समय ये महिला सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल हो रही है। हालांकि S I भर्ती की अगर बात की जाए तो अब तक पच्चीस से ज्यादा जो सब इंस्पेक्टर थे उनको पेपर लीक के चलते हिरासत में लिया जा चुका है। इसके साथ ही इस मामले की परत दर परत खुलती जा रही है। ऐसे में सोशल मीडिया पर वायरल ये Mock Interview इस समय देश में सनसनी फैला रहा है। आप देखते रहिए the Nagari media.